नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel पर हार्दिक अभिनंदन है, आप सभी का हार्दिक स्वागत है। देखिए, इस वीडियो में आज हम बात करेंगे खिलजी वंश के बारे में। इससे पहले हमने एक और वीडियो बनाया था जिसका नाम था गुलाम वंश। तो आज किस वंश के बारे में बात करेंगे हम? खिलजी वंश के बारे में। देखिए, खिलजी वंश, जो खिलजी वंश है, इस वंश की समय सीमा क्या मानी जाती है, इसके ऊपर डिस्कस करना है। और ये वंश कितने समय तक रहा था, इस वंश में कौन-कौन शासक रहे थे और किस शासक की कितनी भूमिका रही थी, इसके संबंध में लगातार पेपरों में प्रश्न पूछे जाते हैं। और ये जो टॉपिक है कक्षा दसवीं से लेकर के और आगे आने वाली तमाम विशेष रूप की परीक्षाओं के बारे में हर बार पेपर में प्रश्न पूछा जाता है। तो इसका कार्यकाल आप देखेंगे बारह सौ नब्बे ईस्वी से और तेरह सौ बीस ईस्वी इसका कार्यकाल माना जाता है। आप लोगों ने देखा है, इससे पहले हमने गुलाम वंश पढ़ाया था और जो गुलाम वंश का कार्यकाल था वो था बारह सौ छह से लेकर बारह सौ नब्बे तक। तो दिल्ली सल्तनत काल का ये दूसरा राजवंश है। अब इसमें देखेंगे तो इस वंश के संस्थापक कौन थे, तो फर्स्ट ऑफ ऑल एक व्यक्ति हैं, नाम है जलालुद्दीन खिलजी। जलालुद्दीन, देखिए जो जलालुद्दीन खिलजी है ये शमसुद्दीन कैमुर्स का सेनापति था और शमसुद्दीन कैमुर्स था गुलाम वंश का अंतिम शासक। तो गुलाम वंश का अंतिम शासक शमसुद्दीन कैमुर्स को पराजित कर दिल्ली की सल्तनत पर और या दिल्ली की राजगद्दी पर एक नया राजवंश बैठा था और उस राजवंश का नाम था खिलजी वंश, जिसके संस्थापक थे जलालुद्दीन खिलजी। तो ये क्या है? संस्थापक थे। संस्थापक ऐसा माना जाता है कि इसके कार्यकाल के दौरान या इनके समय पर, जलालुद्दीन खिलजी के समय पर, और एक राजा था जिसका चहुं ओर विकास हो रहा था, उसका नाम था हमीर देव। क्या नाम था? हमीर देव। हमीर देव का कार्यकाल माना जाता है बारह सौ बयासी ईस्वी से बारह सौ बयासी ईस्वी से तेरह सौ एक ईस्वी कार्यकाल है हमीर देव का। और ये रणथंभौर, जो रणथंभौर है राजस्थान में, राजस्थान का सवाई माधोपुर डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पर रणथंभौर एक किला है और इस किले के मालिक या इस किले के राजा थे हमीर देव। इनके ऊपर बारह सौ और इक्यानवे को ये आक्रमण करता है, बारह सौ इक्यानवे को आक्रमण करता है। लिहाजा मैं आपको याद दिलाऊं तो जलालुद्दीन खिलजी ने इसके ऊपर आक्रमण किया। तो यहाँ पर जो एक दुर्ग है रणथंभौर का किला, जो रणथंभौर का जो फोर्ट है, जो रणथंभौर का किला है, इस किले के, इस किले को तो ये नहीं जीत पाए थे, लेकिन इसका मुख, इसका जो एक उपदुर्ग था जिसे हम इसे जो क्या नाम है, रणथंभौर की चाबी कहे जाने वाला दुर्ग, नाम है झाई। देखिए कई बार तो ये झाई शब्द लिख के आता है, झाई। एक आता है साई। अगर साई का किला पूछे या झाई का किला पूछे, ये दोनों में से कोई एक लगातार परीक्षाओं में आता रहता है, सुर्खियों में रहता है कि जो रणथंभौर किले की चाबी कहे जाने वाला झाई दुर्ग या साई दुर्ग को ये जीतने में सफल हो गया था, लेकिन मुख्य दुर्ग को जीतने में ये असफल रहा था। काफ़ी लंबे अरसे के बाद इन्होंने यहाँ से डेरा उठाते वक्त एक वक्तव्य बोला था, जो वक्तव्य चाहे वो रीट की परीक्षा हो, चाहे राजस्थान पुलिस की हो, पटवारी की परीक्षा हो, सेक्रेटरी की परीक्षा हो, हर परीक्षा में तमाम प्रकार से प्रश्न पूछा जाता है। नाम है उसका, इन्होंने कहा था ऐसे ऐसे दस दुर्गों को मैं मुसलमान, ऐसे दस दुर्गों को मैं मुसलमान के एक बाल के बराबर नहीं समझता, एक बाल के बराबर बराबर नहीं समझता। समझते हैं नहीं। इन्होंने कहा था कि मैं ऐसे दस दुर्गों को भी, ऐसे जैसा रणथंभौर का किला है, ये कहना चाहता है हमीरदेव, सॉरी जलालुद्दीन खिलजी, कि ऐसे दस दुर्गों को भी मैं मुसलमान के एक बार के बल, बाल के बराबर नहीं समझता। ऐसा कह करके और इस महल को ठुकरा करके और ये यहाँ से चला जाता है। साथियों, इसके पीछे दो कारण हो सकते हैं। एक तो ये इसे जीतने में सक्षम नहीं हो, हो ये हो सकता है। एक ये हो सकता है कि इनके नज़रों में इसकी कोई अहमियत थी ही नहीं। तो ये आप भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो साई दुर्ग को जीता था, इसका घेराव करके क्यों रखा गया था, फिर उसके पीछे अपने छः महीने का समय क्यों ख़राब किया था। तो कहीं ना कहीं इसमें इम्पोर्टेंस भी हो सकती थी। तो एक बार ये सिद्ध हो गया कि अंगूर खट्टे हैं, सुना होगा आपने कहावत, बिल्कुल। तो ऐसे दस दुर्गों को मुसलमान के बाल के बराबर नहीं समझता, ऐसा किस महल के लिए किसने कहा था, ये आपको जानना अति इंपॉर्टेंट होगा। तो इसके देखिए हर टॉपिक इंपॉर्टेंट नहीं होता है, जो इसमें ये आने वाला जो ये वक्तव्य है ये बार बार परीक्षा के दौरान पूछा जाता है। ठीक है साथियों, ऐसा बताया जाता है बारह सौ छियानवे को, कब? बारह सौ छियानवे ईस्वी को। और इन्हीं का जो जलालुद्दीन खिलजी है, इन्हीं का एक भतीजा था, भतीजा कौन था? भतीजा। और ये इनकी हत्या करवा देता है। क्या करवा देता है? हत्या, या तो कर देता है या करवा देता है। तो इन ये इनकी साजिश थी, इनकी साजिश में यानी अलाउद्दीन खिलजी ने साजिश करके और इसकी हत्या करवा दी थी बारह सौ छियानवे को। और जो इनका भतीजा था वो बाद में इनकी बेटी से निकाह कर लेता है, विवाह कर लेता है। तो इनका ये भतीजा भी था, इनका ये दामाद भी था और इनका ये उत्तराधिकारी भी था। अब आप देखेंगे इसके बाद अलाउद्दीन खिलजी के संबंध में।
आप लोगों को समझ में आया होगा, एक बार फिर से रिपीट करूं। देखिए, खिलजी वंश के संस्थापक जलालुद्दीन खिलजी था और बताया जाता है कि इनके समकक्ष या समकालीन एक हमीर देव का नाम राजा था जो रणथंभौर राजस्थान के इलाके में रहता था, जिनका कार्यकाल बारह सौ बयासी से तेरह सौ एक माना जाता है। इनके समय में बारह सौ इक्यानवे को एक बार इन्होंने आक्रमण किया, जिस आक्रमण में ये साई या झाई दुर्ग को जीतने में सफल हो गए थे। लेकिन इन्होंने कहा था इस ऐसे दस महलों को मैं मुसलमान के बाल के बराबर नहीं समझता, ऐसा कहकर और ये आगे बढ़ गए थे। तो साथियों, बताया जाता है बारह सौ छियानवे को इनके भतीजे के द्वारा अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा इनकी हत्या करवा दी गई थी एक षड्यंत्र के दौरान। तो अब बात करेंगे हम अलाउद्दीन खिलजी के बारे में, तो इसे मैं इरेज कर देता हूँ। देखिए, अगला शासक है सेकंड नंबर का अलाउद्दीन खिलजी। कौन है? अलाउद्दीन खिलजी। और अलाउद्दीन खिलजी का कार्यकाल है बारह सौ छियानवे से और तेरह सौ सोलह, बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह। आप लोग देख रहे हैं बारह सौ छियानवे से लेकर के तेरह सौ सोलह का इसका कार्यकाल है। इससे पहले जलालुद्दीन खिलजी का जो कार्यकाल था बारह सौ नब्बे से लेकर के बारह सौ छियानवे था। ठीक है साथियों, तो अलाउद्दीन खिलजी के संबंध में अगर हमें समझना है तो इनके बारे में बहुत कुछ जानना होगा और बहुत कुछ इसके बारे में पेपर में पूछा जाता है। फर्स्ट ऑफ ऑल, ये एक महत्वाकांक्षी व्यक्ति थे। महत्वाकांक्षी, महत्वाकांक्षी का मतलब इच्छाधारी नाग था, ये सीधी सी बात है। जिसकी इच्छा रख लेता था दिमाग में, उसे प्राप्त करने की ये प्रबल प्रबल इच्छा रखता था। एक तो एक बहुत ही महत्वाकांक्षी व्यक्ति थे। दूसरा सेकंड नंबर, इन्हें सिकंदर सेकंड की उपाधि से नवाजा गया था। सिकंदर सेकंड यानी सिकंदर सानी सेकंड कहा गया था इन्हें भारतीय इतिहास में। तीसरा पॉइंट अगर देखें तो इन्होंने जैसे ही ये सत्ता पर आए तो इन्होंने सैनिकों की भर्ती शुरू कर दी। सैनिक भर्ती, भर्ती और भर्ती भी वेतन के साथ। कैसे? वेतन के साथ। तो देखिए काफ़ी अच्छा पॉइंट हो सकता है ये तीसरे नंबर का, इसे मैं समझाऊंगा अभी। चौथे नंबर का पॉइंट है दाग व हुलिया, हुलिया, दाग व हुलिया। पांचवा पॉइंट सस्ते मूल्य पर वस्तु। देखिए ये सत्ता पर जैसे ही सत्ता पर आया वैसे ही इसके कारनामे थे। इनमें से आप अगर ऐसे समझेंगे भली भांति तब जाके आपको समझ में बैठेगा कि एक तो पहली बात ये महत्वाकांक्षी व्यक्ति था, व्यक्ति था यानी जीतने का इच्छुक, किसी पर भी विजय प्राप्त करने का इच्छुक व्यक्ति माना जाता था और इन्होंने विजय भी हासिल की, इसलिए इसे सिकंदर सेकंड कहा जाता है। लेकिन अच्छी बात यह है इनके लिए कि इन्होंने सैनिकों की भर्ती की थी पहली बार। अगर देश में किसी राजा ने पहली बार भर्ती की, और भर्ती तो सभी राजा करते आए थे, लेकिन एक नया अहम बात जो था वो ये था, इन्होंने सैनिकों को वेतन देना प्रारंभ कर दिया था। इनसे पहले क्या होता था कि राजा सैनिक रखते थे, अगर कहीं से लूट का माल हाथ लग जाता तो उन सैनिकों को कुछ डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता थोड़ा बहुत, बाकी वो खाली हाथ रहते थे। अब अलाउद्दीन खिलजी ने यह निश्चय कर लिया था कि चाहे हम एक भी रुपये लाएं लूट के या नहीं लाएं, लेकिन हम आपको हमेशा वेतन देंगे। अति उत्तम, आपको समझ में आया होगा, सैनिक भर्ती और उनको वेतन देना इनको इन्होंने प्रारंभ किया था। अभी हम इसके बारे में जिक्र कर रहे थे दाग व हुलिया प्रथा। दाग का मतलब है आपको क्या दिया जाएगा, फ्री घोड़ा दिया जाएगा, और जो घोड़ा होगा उस पर दाग दिया जाएगा। दाग मतलब चिन्ह, पहचान लगा के दिया जाएगा। और यदि आपसे घोड़ा भाग के भी चला जाएगा आपकी सेना से कहीं, तो आपको, आप कहीं से भी उसे छाट के ला सकोगे, आप उस, उसे देख कर ला सकोगे कि अलाउद्दीन खिलजी का घोड़ा है। और हुलिया का मतलब है सैनिक को ड्रेस कोड देना, कि दूर से ही किसी व्यक्ति को ये पता लग जाएगा कि अलाउद्दीन खिलजी की सेना अब आ रही है। तो कुल मिलाकर के इन्होंने घोड़ाओं में दाग तथा सैनिकों में हुलिया प्रथा का प्रारंभ करना जो इनका जो रहा था वो बहुत ही अहम मुद्दा रहा था। आगे देखेंगे तो सस्ते मूल्य पर वस्तुएं उपलब्ध कराना। जब इन्होंने इतनी सारी फौज इकट्ठी कर ली तो उनको उनको खाना पीना भी देना था, तो बताया जाता है कि इनको सस्ते मूल्य पर वस्तु उपलब्ध कराने हेतु दिल्ली में बाजार मूल्य नियंत्रण प्रथा प्रारंभ की गई थी। जो बाजार मूल्य नियंत्रण प्रथा प्रारंभ की थी, तो इस बाजार मूल्य नियंत्रण प्रथा जो आज भी हम देख रहे हैं बदस्तूर रूप से इसे, कि सस्ते मूल्य पर वस्तु अगर कहीं मिलती है तो वो दिल्ली में सदर बाजार मिलती है। अगर सदर बाजार किसी की देन है तो वो है अलाउद्दीन खिलजी की। तो आप लोगों ने कितना समझा, समझ में आया होगा, नहीं आया है एक बार देखिए स्क्रीनशॉट मार सकते हो। काम क्या थे, महत्वाकांक्षी था, सिकंदर सेकंड कहा जाता है, सैनिकों की भर्ती की, वो भी वेतन के साथ, सैनिक घोड़ों में दाग की प्रथा और सैनिकों में हुलिया या ड्रेस कोड की प्रथा तथा सस्ते मूल्य पर वस्तु उपलब्ध कराने हेतु बाजार मूल्य नियंत्रण की प्रथा इन्होंने दिल्ली में प्रारंभ कर दी थी। इसके बाद साथियों इन्होंने लूटना प्रारंभ किया था या आक्रमण करने प्रारंभ किए थे। उन आक्रमणों में मैं आपको विशेष आक्रमण इसके लिखाई दे रहा हूं, आपको समझ में भी आ रहा होगा, आप देख लीजिए, समझ में आया होगा, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। देखिए मैंने हटा करके एक बार फिर से आपको बताई दे रहा हूँ, और वो हैं जो इनके आक्रमण थे। उन आक्रमणों में हम आपको विशेष विशेष आक्रमण है उन सब के बारे में आपसे डिस्कस कराएंगे। देखिए काफ़ी अच्छे आक्रमण इसके माने जाते हैं, उन आक्रमणों के बारे में आपको समझना है। नंबर एक, देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम जानेंगे इसके बारे में तो वो है बारह सौ निन्यानवे, बारह सौ निन्यानवे ईस्वी ईस्वी गुजरात विजय, गुजरात विजय। देखिए बारह सौ निन्यानवे में इन्होंने अपनी सैनिकों सैनिकों को या सेना को नुसरत खां और उलुग खां के नेतृत्व में, नुसरत खां क्या नाम था, नुसरत खान और उलूग खान, उलूग खां, इनके नेतृत्व में सेना भेजी थी। तो आप लोग देखेंगे दूसरा, दूसरा था तेरह सौ एक ईस्वी, यानी रणथंभौर पर आक्रमण। कहां पर? रणथंभौर पर आक्रमण। आगे देखेंगे आप तेरह सौ तीन, तीसरा है तेरह सौ तीन, यह है चित्तौड़ विजय। कौन सी विजय है? चित्तौड़ विजय।
और आप देखेंगे तेरह सौ पाँच सिवाना, सिवाना बाड़मेर यानी राजस्थान विजय, ठीक है। इसके बाद पांचवा तेरह सौ ग्यारह जालौर विजय, कौन सी? जालौर यानी राजस्थान, जालौर राजस्थान विजय। इनकी ये बड़ी तमाम विजय हैं। एक और देखिए छठवां पॉइंट, तेरह सौ और पंद्रह में दक्षिण भारत विजय, कौन सा? दक्षिणी भारत विजय। अभी आप लोगों से हम बातें कर रहे थे कि बारह सौ निन्यानवे में इन्होंने गुजरात पर आक्रमण किया था और गुजरात पर आक्रमण करने के लिए इन्होंने नुसरत खां और उलुगू खां के नेतृत्व में सेना को भेजा था। और इसके बाद में तेरह सौ एक में रणथंभौर पर आक्रमण किया और यहाँ से विजय प्राप्त हुई थी। और तेरह सौ तीन को चित्तौड़ पर आक्रमण किया था, जहाँ से इनको बड़ी सफलता हाथ लग गई थी। इसके बाद इन्होंने तेरह सौ पाँच में सिवाना बाड़मेर को लूट लिया था। और आगे देखेंगे तो तेरह सौ ग्यारह में जालौर विजय इन्होंने जो प्राप्त की थी, ये बहुत बड़ी विजय मानी जा रही थी इनकी। और तेरह सौ पंद्रह में सबसे बड़ी जो विजय मानी गई थी वो है दक्षिण भारत की विजय, जहाँ से इन्हों इनको दुनिया का सबसे कीमती हीरा प्राप्त हुआ था, कोहिनूर। कब, क्यों, कैसे, अगर इसको जानना है थोड़ा टाइम लगेगा, आपको समझना है इनके बारे में। देखिए साथियों, अगर मैं आपको समझा दे रहा हूँ कि बारह सौ, देखिए एक बार थोड़ा एक मैप के बारे में समझने की कोशिश कीजिए। इधर से देखिए, ये देखिए दक्षिणी भारत का एक मैप का एक चेहरा है और अगर इस चेहरे को हम इस तरह से और बनाने की कोशिश करें, देखिए तो ये गुजरात वाला हिस्सा बन गया। दिख रहा होगा आप लोगों को, ये गुजराती हिस्सा है। गुजरात के ऊपर आपने देखा होगा ये राजस्थान का हिस्सा है, यहाँ आपने हरियाणा देखा होगा, इधर पंजाब देखा होगा आपने, तो यहाँ इसके क्षेत्र में दिल्ली भी आपने देखा होगा, हरियाणा आपने यहाँ तक लगा हुआ था। तो इधर देखिए, तो कुल मिलाकर के अगर गुजरात से कोई सेना माल लूट कर जा रही है तो दिल्ली इधर पहुंचेगी, तो बीच रास्ते में ये राजस्थान पड़ता था। समझ में आया होगा आपको। ऐसा बताया जाता है साथियों कि बारह सौ निन्यानवे को जब अलाउद्दीन खिलजी की सेना, जब अलाउद्दीन खिलजी की सेना नुसरत खां, नुसरत खां और उलूग खां के नेतृत्व में जब यहाँ से माल लूट कर जा रही थी, तो बताया जाता है कि यहाँ पर जो हमीर देव था, हमीर, हमीर देव, हमीर देव के सेनापति थे, एक का नाम था धर्म सिंह, क्या नाम है? धर्म सिंह, और एक का नाम था भीम सिंह, क्या नाम था? भीम सिंह। एक का नाम धर्म सिंह था और एक का नाम भीम सिंह था। तो जो बताया जाता है कि इन दोनों ने, धर्म सिंह और भीम सिंह ने इनकी जाती हुई सेना से, इनकी जाती हुई सेना से और माल लूट लिया था। जैसे ही जाती हुई सेना से माल लूटा था तो उनमें बताया जाता है कि माल लूट, जो लूटा हुआ माल था उसे लेकर, लेकर के और धर्म सिंह महलों की ओर आ जाता है और भीम सिंह को ये आभास होता है कि जो तुर्की सेना है वो एक बार फिर से आक्रमण कर रही है। तो जब उसे आभास हुआ कि वो आक्रमण कर रही है तो ये कुछ सेना लेकर के और उस पर आक्रमण करता है। तो इसमें ऐसा बताया जाता है कि जो भीम सिंह है वो शहीद हो जाता है, वो मर जाता है। फिर इसके बाद में एक बार फिर से दोबारा एक आक्रमण करने के लिए अलाउद्दीन खिलजी और दिल्ली से इन्हें फिर से भेजता है और उस आक्रमण के दौरान साथियों जो नुसरत खां है उसका खात्मा हो जाता है, उसको गोला लग जाता है, गोला लगने से उसकी मृत्यु हो जाती है। तो ये प्रश्न भी लगातार अछूता नहीं रहा है, पेपर में पूछा गया है। तो ये पटवारी की परीक्षा में पूछा गया था, इससे पहले रीट में पूछा गया था। तो हर बार ये प्रश्न पूछे जाने की संभावना में रहता है। चाहे आप N C P, N T P C की तैयारी करिए, आप लोग चाहे आप बैंक की तैयारी कर रहे हैं, आप चाहे किसी भी विभाग की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो खाद्य विभाग की जो तैयारी है कॉरपोरेशन डिपार्टमेंट की, तो उनमें से भी प्रश्न पूछा जाता है। अब आप देखेंगे अभी भी आगे भी इसमें के आगे बचा हुआ है, बचा हुआ क्या है आप देखेंगे कि जो 1301 ईस्वी है, इससे पहले आपको मैं बताऊं कि यहाँ पर आक्रमण किया था, इसके पीछे एक और कारण है। और ये जब सब आक्रमण था ये 1301 का ही आक्रमण था। कब का था? 1301 का ही आक्रमण था, इनके ऊपर जो आक्रमण किया जा रहा था। इसके बीच में आपको बताऊं जो ये आक्रमण किया गया था, जो अंतिम जो ये आक्रमण था, जो रणथंभौर का जो आक्रमण था, उसके बारे में मैं आपको अभी जिक्र करने वाला हूँ। जिक्र क्या होगा इसमें आप लोगों को समझना है कि 1301 में, 1301 में फिर से जब आक्रमण करता है तो इनके बारे में बताया जा रहा है कि जो अलाउद्दीन खिलजी है इसकी जो बीवी थी, इसका बीवी का नाम था चिमाता, चिमाता, चिमाता है, या इसका नाम कई बार कहीं न कहीं चिमना मिलता है, चिमना, यानी इसकी चिमना बीवी है या चिमाता बीवी है। और इनके एक मीर मोहम्मद, क्या नाम था? मीर मोहम्मद। जो मीर मोहम्मद था वो इसका एक सैन्यपति था, जो इनके बीच एक प्रेम प्रसंग था। चिमना या चिमाता कौन है ये आपको पता लगा होगा। चिमना या चिमाता कौन है आपको पता लगा होगा, ये कौन है? ये है इनकी बीवी। एक सेकंड देखिए, अभी अपन देख रहे थे कि जो इसकी जो बीवी थी चिमाता या चिमना, इनका और इनके एक सेनापति थे, और यानी अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति, उसका नाम था मीर मोहम्मद शाह। देखिए ये प्रश्न पिछली बार पटवारी में पूछा गया था, काफी अच्छा प्रश्न है, आपको समझना होगा। इन दोनों के बीच एक प्रेम प्रसंग था, चिमना या चिमाता जो है और मीर मोहम्मद शाह। चिमना या चिमाता है अलाउद्दीन खिलजी की पत्नी, और ये इसका मीर मोहम्मद शाह एक सेनापति था, इनकी सेना में सैनिक सेनापति था। तो इनके बीच प्रेम प्रसंग था, ये चाहते थे कि हम अलाउद्दीन खिलजी का खात्मा कर दें और खुद सत्ता पर बैठ जाएं। जब इनको ये, ये आभास हुआ कि हम इसे मार देते हैं अलाउद्दीन खिलजी को, तो अलाउद्दीन खिलजी को इनका षड्यंत्र पता लग गया। जैसे उनको पता लगा, पता लग, लगने के तुरंत बाद मीर मोहम्मद शाह वहाँ से उठ खड़ा होता है और भाग करके हमीर देव के यहाँ शरण ले लेता है। यानी हमीर देव जो मैंने अभी आपको बता रहे थे, जो भीम सिंह या सबके बारे में बता रहा था, जो ये हमीर देव है इसके यहाँ शरण ले लेता है। तो ऐसा बताया जाता है कि हमीर देव को वो पत्र लिखता है अलाउद्दीन खिलजी कि भाई आप मेरे भगो भगोड़े हुए सैनिक को आप छोड़ दीजिए, अगर आप नहीं छोड़ेंगे तो हम आपके ऊपर आक्रमण करेंगे। तो उन्होंने एक, एक अल्फाज बोला था, वो लगातार सुर्खियों में रहता है। पिछली बार राजस्थान पुलिस की जितनी भी परीक्षाएं हुई हैं, हर परीक्षा में ये प्रश्न देखने को मिला है। तो वो क्या है, उन्होंने कहा था कि भाई आपका सैनिक मैंने छुपाया है, मैंने रखा है, आपको हिम्मत, आप में हिम्मत है तो आप छुड़ा के ले जाइए, चाहे आप युद्ध करिए, कोई भी है, लेकिन मैं इसे छोड़ने वाला नहीं हूँ। साथियों, जब वो उसने इनकार ही कर दिया था छुड़ा देने से कि मैं नहीं दूंगा, तो इसके लिए कहावत है, उन्होंने कहा था कि हमारे लिए एक कहावत है। क्या कहावत है, देखिए मैं इसे यहाँ से लिख देता हूँ। ये है सिंह सवन कदली दलन फलत एक बार, फलत एक बार, फलत एक बार। देखिए सिंह सवन कदली दलन फलत एक बार, तिरिया तेल हमीर हठ चढ़े ना दूजी बार। देखिए साथियों, आप एक बार फिर से इसे समझने की कोशिश करिए कि इसमें लिखा हुआ है सिंह सबन कदली दलन फलत एक बार। हमीर देव ने कहा था, देख हम अलाउद्दीन खिलजी कान खोल कर सुन ले कि जिस प्रकार सिंगनी एक बार शेर को जन्म देती है, कदली में यानी केला में एक बार फल आता है, उसी प्रकार तिरिया पर केवल एक बार तेल चढ़ाया जाता है हिंदू धर्म की रीति अनुसार। तेल जो तिरिया तेल हमीर हट, वही हमीर की हट है, एक बार कह दिया तो कह दिया, मना तो मना। तो आप लोगों को एक बार फिर मैं एक लय के साथ सुना सकता हूँ कि सिंह सबन कदली दलन फलत एक बार, और तिरिया तेल हमीर हट चढ़े न दूजी बार। समझ रहे हैं आप लोग? ये कह रहा कि सिंह सबन कदली दलन फलत एक बार, तिरिया तेल हमीर हट चढ़े न दूजी बार। इसका मतलब है कि हमीर ने जो हट कर ली वो कर ली, मतलब हमीर थूक कर नहीं चाटेगा, भाई आपकी कमर पर जेवड़ा है, आप आओ आक्रमण करने के लिए और छुड़ा ले जाओ। साथियों, कुछ समय बाद में अलाउद्दीन खिलजी ने एक पत्र लिख करके इनसे संधि की गुहार लगा ली कि मैं आपसे संधि करना चाहता हूँ। साथियों, ऐसा बताया गया है आ, जोधराज के द्वारा जो एक ग्रंथ लिखा गया था उसमें ये बताया गया है कि हमीर देव उस समय एक बड़े यज्ञ में विलीन था और मौन व्रत पर बैठा हुआ था। ऐसी स्थिति में वो अपने दुर्गपाल रणमल और रतिपाल को उसके महल यानी संधि में भेज देता है और उस संधि के दौरान अलाउद्दीन खिलजी उनसे सौदा कर लेता है कि ए रणमल, ए रतिपाल, अगर मैं जीता तो महल आपको सौंप दूंगा, आपको राजा बना दूंगा। साथियों, उनको लालच आ गया और उस लालच ने ऐसा बताया जाता है कि 1301 का जो आक्रमण किया गया था अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा, उस आक्रमण में ये तहस नहस हो गया था। ऐसा बताया जाता है कि रणमल और रतिपाल के विश्वासघात से आखिरकार साथियों 1301 को रणथंभौर का जो राजा था वो धराशायी हो गया और उसकी पत्नी रंगदेवी ने जौहर कर लिया था। तो ये साथियों, आपने सुना होगा कि घर का बेदी लंका ढाए, तो निश्चित रूप से अपने लोगों ने हमें सताया था, डिस्टर्ब किया था, तब जाके कहीं हम्मीर इस युद्ध में असफल हुआ था। तो लिहाजा ये आपको बिल्कुल समझ में आया होगा। आप लोग एक बार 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 वीडियो को रिवाइज करके देखेंगे, निश्चित आपको समझ में आ जाएगा। देखिए, आप लोगों को सब पता लगा होगा। इसके बाद मैं आपको फिर से समझाने की कोशिश करूंगा। देखिए, अगला पॉइंट है और वो है 1303। क्या है? 1303 चित्तौड़ विजय। कौन सी विजय है? 1303 का चित्तौड़ विजय। आप लोगों को मैं याद दिलाऊं कि इस समय चित्तौड़ मीन्स मेवाड़। क्या है साथियों? मेवाड़। और मेवाड़ में जो चित्तौड़गढ़ का जो किला था, उस किले में, मेवाड़ के अंदर जो चित्तौड़गढ़ का किला था, इस किले में एक राजा रहता था। राजा का नाम है रतन सिंह। क्या नाम था? रतन सिंह। और इसकी एक पत्नी थी जिसका नाम पद्मावती था, पद्मावती। देखिए साथियों, आप लोगों ने इसके किस्से सुने होंगे कि पद्मावती जैसी रानी दूर दूर तक नहीं दिखाई देती थी। ऐसा बताया जाता है कि इनके कंठ से पानी झलकता था। आखिर ये अति सुंदर थी, इनका बखान।